तो मुद्रास्पीति का जो लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कशन किया था, तो उसमें हमारा जो टॉपिक था लास्ट, उसमें हमने मुद्रास्पीति के प्रभाव को जाना था। तो मुद्रास्पीति के प्रभाव को हमने देखा था कि ऋणी व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है, उत्पादक वर्ग या कृषक पर क्या प्रभाव पड़ता है और व्यापारी वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ता है। उसी तरह उपभोक्ता जो वर्ग होता है, जिसने ऋण दिया है किसी को, कोई साहूकार है या जिसको पेंशन मिल रही है, जो कोई पेंशन भोगी है, या फिर जो अपना सेविंग अकाउंट होता है, या फिर जो बॉन्ड धारक और डिबेंचर धारक होते हैं, इन पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो इनको होती है हानि, और बाकी जो उत्पादक वर्ग और व्यापारी वर्ग होता है उसको लाभ होता है। और इसमें एक और चीज़ आ जाती है कि निवेशक, निवेशक जो वर्ग होता है, निवेशक वर्ग को देखें तो निवेशक भी दो तरह के होते हैं। एक निवेशक होता है जो शेयर मार्केट में अपना पैसा लगाते हैं, शेयर मार्केट में अपना पैसा लगाते हैं, और दूसरे प्रकार के निवेशक वो होते हैं जो सरकारी प्रतिभूतियां जो होती है, सरकारी प्रतिभूतियां, उनमें अपना पैसा लगाते हैं। तो सरकारी जो प्रतिभूतियां होती है उनमें क्या होता है कि एक निश्चित रिटर्न मिलता है, एक जो रिटर्न मिलता है वो निश्चित, उसकी राशि निश्चित होती है। तो जो जहाँ पे निश्चितता आ जाएगी वहाँ पर क्या होगी, हानि होगी। किस केस में, जब मुद्रास्पीति की अवस्था हो। और जबकि जो शेयर मार्केट है वो मुद्रास्पीति के हिसाब से बढ़ेगा तो यहाँ पर क्या है, लाभ होता है। तो निवेशक वर्ग जो शेयर मार्केट में अपना पैसा लगाता है और मुद्रास्पीति की स्थिति है तो लाभ प्राप्त करता है, जबकि सरकारी प्रतिभूतियों में जो पैसा लगाने वाला निवेशक वर्ग है उसको हानि का सामना करना पड़ता है। और हमने मुद्रास्पीति को समझा था कि मुद्रा की जो मुद्रा की जो क्रय करने की क्षमता है, क्रय करने की शक्ति क्या हो जाती है, कम हो जाती है, कम हो जाती है। ठीक है, जैसे पेंशन भोगी है तो पेंशन भोगी को एक निश्चित पैसा मिल रहा है, हर महीने एक निश्चित पैसा मिल रहा है। अब मान लो कि कोई चीज़ पहले दस रुपए की आ रही थी और अब वो चीज़ का दाम बढ़ के चालीस रुपये हो गया, तो इस पेंशन भोगी पर इसके क्या हुआ, नकारात्मक प्रभाव पड़ा। नकारात्मक प्रभाव क्यों पड़ा, क्योंकि पैसा तो इसका निश्चित आ रहा है, पहले केवल ये दस रुपये खर्च कर रहा था, अब इसको चालीस रुपये खर्च करना पड़ रहा है, इसलिए इसको क्या हुआ, हानि हुई। बचत खाता भी इस तरह कार्य करता है, क्योंकि बचत खाते में जो हमारी राशि होती है वो निश्चित होती है, तो बचत खाते में जो पैसा है वो तो निश्चित है, और उससे हम जो चीज़ें खरीदेंगे उसके लिए अपन को पैसा ज़्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि कौन सी स्थिति है, मुद्रास्पीति की स्थिति है जहाँ पर मुद्रा की क्रय करने की शक्ति कम है और साथ में जो यहाँ पर क्या है, कीमतों में भी वृद्धि हो जाती है, कीमतों में वृद्धि रहती है। ठीक है, उसके साथ ही जो ऋणदाता होता है, जैसे ऋणदाता है तो ऋणदाता ने किसी व्यक्ति को ऋण दे दिया, तो ऋण दे दिया, मान लो इसने एक लाख रुपए किसी को ऋण दे दिया। अब ये इसने ऋण दिया तो रुपए की जो क्रय करने की शक्ति क्या हो गई, कम हो गई, और रुपए की क्रय करने की शक्ति कम हो गई तो यहाँ पर जो ऋणी व्यक्ति है इसको तो क्या हो जाएगा, लाभ हो जाएगा, और ऋणदाता को, देने वाले को क्या होगा, नुकसान का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो अपन को ध्यान रखनी है कि मुद्रास्पीति के ऋणी पर क्या प्रभाव पड़ते हैं, उत्पादक वर्ग पर, कृषक वर्ग पर, क्योंकि कृषक वर्ग को भी हम किस तरह ट्रीट करते हैं, उत्पादक वर्ग की तरह ट्रीट करते हैं, तो इसको भी लाभ होगा क्योंकि वस्तुओं की कीमतें बढ़ेगी तो इनको पैसा अच्छा मिलेगा, अच्छा मुनाफा होगा। <clears throat> तो ये मुद्रास्पीति के प्रभाव थे। अब एक क्वेश्चन है यहाँ पर कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन यह है कि मुद्रास्पीति ऋणियों को लाभ पहुंचाती है, जो ऋणी लोग होते हैं उनको लाभ पहुंचाती है। दूसरा कथन है कि मुद्रास्पीति बॉन्ड धारक जो होते हैं उनको लाभ पहुंचाती है। तो बॉन्ड धारक को तो क्या होती है, किसका सामना करना पड़ता है, हानि का सामना करना पड़ता है, जबकि जो ऋणी को लाभ होता है। तो यहाँ पर जो पहला कथन हो जाएगा वो सही हो जाएगा, केवल ओनली जो कथन पहला है, फर्स्ट है, वो सही हो जाएगा, बाकी गलत है। तो ये यहाँ पर हम देख रहे हैं। अच्छा, यहाँ बॉन्ड और डिबेंचर्स की जो बात आई है, इसको भी इस तरह समझो कि ये भी क्या है, सरकारी प्रतिभूतियाँ हैं। इसको भी इस तरह समझना चाहिए कि ये सरकारी प्रतिभूतियाँ टाइप है, और इसमें भी बॉन्ड जो जारी होता है तो बॉन्ड पे भी क्या है, एक निश्चित पैसा मिलता है। आपने बॉन्ड, आपको बॉन्ड इशू किया गया तो बॉन्ड की जब मैच्योरिटी आएगी, मान लो पाँच साल का कोई बॉन्ड है, तो पाँच साल बाद आपको एक निश्चित राशि मिल मिल जाती है। तो जहाँ पे निश्चितता आ जाती है पैसे में, वो वहाँ पर क्या है, नुकसान का सामना करना पड़ता है। तो डिबेंचर और बॉन्ड धारकों को भी क्या होता है, मुद्रास्पीति के समय नुकसान होता है इनको, तो इनके भी क्या है, प्रतिकूल प्रभाव है। ठीक है, तो ये मुद्रास्पीति के प्रभाव की हमने बात करी। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा था inflation या फिर मुद्रा स्फीति, तो मुद्रास्पीति में हमने समझा था कि क्या है मुद्रास्पीति, उसके साथ ही इसके जो मुद्रास्पीति के जो प्रभाव है वो हमने देख लिए हैं, और बहुत सारे वर्गों पर इसका प्रभाव हमने देखा, और साथ में इसके जो कारण थे, दो तरह के कारण जो हमने देखे, एक तो मांग जन्य मुद्रास्पीति, ठीक है, और एक लागत जन्य मुद्रास्पीति, इन दोनों के बारे में भी हमने बात करी।
अब मुद्रास्पीति की अगर अपन गणना की बात करें तो मुद्रास्पीति की गणना, मुद्रास्पीति की गणना, तो मुद्रास्पीति की अगर अपन गणना करते हैं तो इसके जो गणना का माध्यम है, वैसे आर बी आई के हिसाब से अगर बात करें तो आरबी आरबीआई दो से छः प्रतिशत तक की जो मुद्रास्पीति होती है, लगभग चार प्लस माइनस दो का जो अंतर होता है उसको अपनाती है कि लगभग दो से छः प्रतिशत तक की मुद्रास्पीति सही है। अगर इससे ज़्यादा अगर मुद्रास्पीति होती है तो वो अर्थव्यवस्था के लिए खतरा है। तो आर बी आई किस तरह का मानक अपना रही है कि चार प्लस माइनस दो। अब जो मुद्रास्पीति को नापने के लिए या इसको कंट्रोल करने के लिए जो मॉनेटरी पॉलिसी लाती है गवर्नमेंट, ठीक है, उनकी जो मीटिंग होती है वहाँ पर भी कुछ इंडेक्स अपनाए जाते हैं, उसके बिहाफ पर इसकी गणना की जाती है। तो उन इंडेक्सों को भी अपन देखेंगे। तो मुद्रास्पीति की गणना जो आर बी आई के द्वारा की जाती है वो किस पर आधारित होती है? बिंदु से बिंदु की गणना की जाती है। बिंदु से बिंदु पर गणना की जाती है, मतलब point to point, point to point. अब पॉइंट टू पॉइंट का क्या मतलब है? बिंदु से बिंदु का मतलब यह है कि अगर महीने की तुलना कर रहे हैं तो उसकी तुलना महीने से ही होगी, अगर साल की तुलना करनी है तो उसकी तुलना साल से होगी, ठीक है, किसी दिन की तुलना करनी है तो उसकी तुलना दिन से होगी। इसी को बोलते हैं बिंदु से बिंदु की गणना करना। अब मान लो कि हम बात कर रहे हैं कि हमने देखा कि दो हज़ार बाईस में दो हज़ार बाईस में मुद्रास्पीति की गणना करनी है, तो हम इसकी गणना जैसे दो हज़ार बाईस में जनवरी महीने में अगर अपन गणना कर रहे हैं तो इसका जो कंपैरिजन है वो किसी दूसरे साल मान लो दो हज़ार बीस के जनवरी महीने से ही करना होगा। तो इस प्रकार की जो गणना होती है उसको बिंदु से बिंदु पर गणना बोला जाता है, ठीक है। तो आर बी आई जो है लगभग चार प्लस माइनस दो परसेंट की मुद्रास्पीति को सही मानती है, ये भी हमने देखा। अब इसके जो गणना की विधियां हैं तो दो तरह की विधियां काम में ली जाती है। एक विधि का नाम है wholesale price index, wholesale price index मतलब थोक मूल्य सूचकांक, थोक मूल्य सूचकांक। जबकि जो दूसरा इंडेक्स है वह है consumer price index, consumer price index, जिसको हम बोलते हैं उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। तो इन दो आधार पर मुद्रास्पीति की हम गणना करेंगे, थोक मूल्य सूचकांक पर और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक पर। तो <clears throat> उसके साथ ही अपन तो यहाँ पर क्या बिंदु हो गया कि मुद्रा स्फीति की गणना के लिए दो प्रकार के इंडेक्स इंडेक्स अपनाए जाते हैं अपनाए जाते हैं तथा इसकी गणना इसकी गणना हमेशा इसकी गणना हमेशा किस आधार पर होती है? बिंदु से बिंदु होती है। अर्थात इसका क्या मतलब है कि वर्ष की तुलना वर्ष से, माह की तुलना माह से, माह की तुलना माह से तथा दिन की तुलना दिन से की जाती है, दिन से की जाती है। तो किस प्रकार की गणना हुई? बिंदु से बिंदु आधारित गणना हुई। अब यहाँ पर हम दो प्रकार के इंडेक्सों को काम में ले रहे हैं। एक इंडेक्स, अच्छा एक बिंदु और लिख लो इसमें कि आरबीआई के अनुसार आरबीआई के अनुसार अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था में चार प्लस माइनस दो प्रतिशत की मुद्रास्पीति सही मानी जाती है, सही मानी जाती है। तो आरबीआई के अनुसार क्या है? चार प्लस माइनस दो, मतलब ये कहाँ से कहाँ तक वेरी कर सकता है। अगर इसमें दो घटाएं तो दो और चार में दो जोड़े तो छः, तो चार से छः प्रतिशत तक अगर मुद्रास्पीति किसी अर्थव्यवस्था में है तो उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आरबीआई ने क्या है, इसको आधार मान रखा है कि भाई ये है। अब अपन बात करें तो हमने यहाँ पर दो इंडेक्स की बात करी। एक इंडेक्स तो है एक इंडेक्स की हमने बात करी, उसका नाम है whole sale price index. क्या है? Whole sale price index या फिर उपभोक्ता सॉरी थोक मूल्य सूचकांक, थोक मूल्य सूचकांक। जबकि दूसरे का नाम है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। जो दूसरा है उसका नाम है क्या? consumer price index या फिर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, consumer price index या फिर उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। अब यहाँ पर दो शब्द आ रहे हैं, एक तो थोक और एक उपभोक्ता। तो, तो थोक मूल्य सूचकांक को यहाँ पे ये समझो कि जो थोक विक्रेता होते हैं उनको जो वस्तुएं उपलब्ध होती है उनके आधार पर ये निकाला जाता है। थोक में जो वस्तुएं आती है, थोक में मतलब एक साथ माल गोडाउन में आया, जैसे मैन्युफैक्चरिंग जो सेक्टर होता है, विनिर्माण जो क्षेत्र होता है, वहाँ पर थोक में वस्तुएं बनती है और वो डीलर के पास जाती है। तो उनकी जो कीमतों में अंतर होगा उसके आधार पर डब्ल्यू पी आई या फिर whole sale price index निकाला जाता है, डब्ल्यू पी आई। जबकि जो सी पी आई इंडेक्स है, यहाँ पर शब्द आ रहा है उपभोक्ता, मतलब उपभोक्ता जो है, उपभोक्ता क्या है, अपने जैसे लोग हैं जो दुकान पे जाके चीज़ों को खरीदते हैं। तो उन चीज़ों की जो कीमतों में वृद्धि है, जो हम खाद्य पदार्थ खरीदते हैं उनकी कीमतों में जो वृद्धि होती है उसके आधार पर इसको निकाला जाता है। अब तो इसका जो आधार है वो खाद्य वस्तुएं हैं, जबकि whole sale price index का जो आधार है वो उत्पादक वर्ग की जो वस्तुएं हैं वो है। ठीक है। अब थोक मूल्य सूचकांक की बात करें तो इसको सर्वप्रथम उन्नीस सौ बयालीस में इंडिया द्वारा अपनाया गया था और इसको आर्थिक सलाहकार जो कार्यालय होता है, जो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय का आर्थिक सलाहकार कार्यालय द्वारा ये जारी किया जाता है। इसमें तीन कैटेगरियों में बांटा है। एक तो प्राथमिक वस्तुएं को शामिल की गई है, इसमें विनिर्माण क्षेत्र शामिल किया गया है और ईंधन और ऊर्जा भी इसमें शामिल है। पर सबसे ज़्यादा जो वेटेज है इसमें वो विनिर्माण को दिया गया है, विनिर्माण मैन्युफैक्चरिंग, क्योंकि विनिर्माण से जो थोक में वस्तुएं आती है, थोक में जो थोक विक्रेता के पास वस्तुएं आती है, तो उन्हीं वस्तुओं के उत्पादन की कीमतों में जो अंतर होता है उसी के आधार पर यह निकाला जाता है। जबकि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में हमने क्या बात की कि ये उपभोग करने वाली वस्तुएं जो होती है, उपभोग करने वाली जो खाद्य वस्तुएं होती है उनके कीमतों के अंतर के आधार पर ये निकाला जाता है। इसको जो जारी करता है वो कौन करता है? आर्थिक सलाहकार कार्यालय। जबकि जो सी पी आई इंडेक्स है इसको जो राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जो N S O national statistical organisation जो है वो जारी करता है। तो अब इसको इसमें हम देख रहे हैं कि जो थोक मूल्य सूचकांक है इसमें तीन कैटेगरी हैं, जबकि कंज्यूमर वाली कंज्यूमर प्राइस जो इंडेक्स है इसमें खाद्य वस्तुओं के साथ साथ जो डेली यूज़ की चीज़ें हैं जैसे आवास हो गया, पान, तंबाकू, गुटखा, और साथ में जो पहनने की कुछ वस्तुएं इसमें शामिल की है जैसे कपड़ा और जूता, तो इसमें छः कैटेगरी रखी गई है। इसको भी consumer price index को भी तीन आधार पर जारी किया जाता है। एक तो होता है इसमें ग्रामीण स्तर पर, एक होता है शहरी स्तर पर, क्योंकि उपभोग की वस्तुएं अलग है, क्योंकि ग्रामीण स्तरों के लोग कपड़े जूते वगैरह इन पे इतना ध्यान नहीं देते, जबकि जो शहरी लोग होते हैं अपने जो जिस ऑफिस में जाना है किसी को, किसी को मेट्रोपॉलिटन सिटी में घूमना है, तो यहाँ पर इन चीज़ों का महत्व अधिक होता है। तो इसलिए यहाँ पर दो इंडेक्स तो तीन इंडेक्स अलग अलग जारी किए जाते हैं, एक तो ग्रामीण स्तर पर, एक शहरी स्तर पर और एक संयुक्त तौर पर जारी किया जाता है। ठीक है, जबकि जो whole sale price index है इसमें ऐसे कोई कैटेगरी नहीं है, ये केवल क्या है, थोक वस्तुओं पर जारी किया जा रहा है। उसके साथ ही थोक मूल्य सूचकांक की बात करें तो इसमें आधार वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह लिया गया है। दो हज़ार सत्रह से पहले ये दो हज़ार चार पाँच था, पर इसके बाद में दो हज़ार सत्रह में इसको चेंज करके दो हज़ार ग्यारह बारह इसका आधार वर्ष कर दिया गया। और कंज्यूमर प्राइस जो इंडेक्स है इसका आधार वर्ष दो हज़ार बारह रखा गया। अब यहाँ पर एक शब्द आ रहा है आधार वर्ष, कि आधार वर्ष क्या होता है। आधार वर्ष क्या होता है? तो आधार वर्ष ऐसे वर्ष को बोलते हैं कि ऐसा वर्ष या ऐसा साल जहाँ पर जो वस्तुएं हैं उनके जो भारांश है मार्केट में, उनमें भारांश के उनके जो मूल्य होता है उसमें स्थिरता आती है, उस वर्ष को आधार वर्ष बनाया जाता है। तो वस्तुओं की कीमतों में जब जो जिस साल स्थिरता रहेगी उसको हम आधार वर्ष बनाते हैं। वैसे I am F क्या कहता है, I am F कहता है जो I am F कहता है कि भाई आधार वर्ष को हर पाँच साल में चेंज करना चाहिए। जो भी I am F के सदस्य देश है उनको पाँच साल में चेंज करना होता है। पर भारत ऐसा नहीं करता है, क्योंकि भारत क्या देखता है, भारत ये देखता है कि जो भी वस्तुएं हैं उनकी कीमतों में जिस साल स्थिरता आएगी उसको हम आधार वर्ष बनाएंगे। ठीक है, हालांकि जो I am F की जो स्थापना की, जैसे नाइनटीन फोर्टी फाइव में जब वर्ल्ड वार सेकंड ख़त्म हुआ तो उसके बाद अर्थव्यवस्थाएं काफ़ी डाउन हो गई थी, तो उस टाइम दो संस्थान इतने उभर कर सामने आए, जैसे एक तो वर्ल्ड बैंक हुआ और एक I am F हुआ। तो जो वर्ल्ड बैंक है इसका काम भी ऋण देने का है और I am F का काम भी ऋण देने का है। पर वर्ल्ड बैंक का है लंबे तर, लंबे समय के लिए ऋण देता है और इसका जो ब्याज दर होती है वो काफ़ी कम होती है। मतलब ये कल्याण की भावना से ऋण देता है, कल्याणकारी जो ऋण है वो वर्ल्ड बैंक की सहायता से दिए जाते हैं। जबकि जो I am F है, I am F की जो ब्याज दर है वो काफ़ी ज़्यादा होती है और इसका काम मुख्यतः व्यापारिक गतिरोध को दूर करना है। जो व्यापारिक गतिरोध होता है उसको दूर करना I am F का उद्देश्य है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनके बारे में हमने बात करी। तो इनको हम देखें तो सबसे पहले जो हमारा एक बिंदु आया जिसका नाम है आधार वर्ष, कि आधार वर्ष क्या होता है। आधार वर्ष तो आधार वर्ष को समझे तो ऐसा वर्ष ऐसा वर्ष जो जो कीमतों कीमतों में परिवर्तन की तुलना या मुद्रास्पीति की तुलना के लिए अपनाया जाता है। यह ऐसा यह ऐसा वर्ष होता है होता है जिसमें वस्तुओं की कीमतों में स्थिरता देखी जाती है। मतलब जिस साल वस्तुओं की कीमतों में स्थिरता रहेगी उसी को हम आधार वर्ष के तौर पर मतलब उसको मानेंगे। पर परंतु यहाँ पर एक बिंदु ये भी ध्यान रखना है कि I am F के अनुसार I am F के अनुसार किसी भी देश को किसी देश को कौन सा देश जो I am F का सदस्य है को हर पाँच वर्ष में पाँच साल में अपना आधार वर्ष बदलना होगा। पर भारत इस चीज़ को नहीं मानता है। भारत क्या है, अभी भी जो थोक मूल्य सूचकांक है उसका आधार वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह लेके चल रहा है। साथ में हमने बात करी, दो तरह से हम गणना करते हैं, उसमें पहला जो है उसका हमने देखा थोक मूल्य सूचकांक, थोक मूल्य सूचकांक या wholesale price index, wholesale price index. तो इसको बिंदु के आधार पर लिखेंगे। पहला पॉइंट इसमें लिखेंगे कि इसको भारत में डब्ल्यू पी आई को सर्वप्रथम सर्वप्रथम दस जनवरी उन्नीस सौ बयालीस को अपनाया गया। कहाँ पे अपनाया गया? भारत में, भारत में, ठीक है। और जब उन्नीस सौ बयालीस में इसको अपनाया तो इसका जो आधार वर्ष था, आधार वर्ष तो आधार वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस रखा गया। अच्छा, एक बात तो यहाँ पे समझ में आती है कि जो आधार वर्ष होगा तो जो करंट वर्ष हो, जो अब जैसे वर्तमान जो वर्ष है उससे पीछे की तरफ ही होगा, ना कि आगे की तरफ, क्योंकि हम क्या कह रहे हैं कि वस्तुओं की कीमतों में स्थिरता देखना है, तो ऐसा वर्ष निकालना पड़ेगा, ऐसा वर्ष, तो वो कीमतें कहाँ पता चलेगी, जो हमारा पिछला साल है उसी में हम देख पाएंगे। दूसरा बिंदु इसमें क्या है कि डब्ल्यू पी आई जो है वो वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय के उद्योग मंत्रालय के उद्योग मंत्रालय के कौन सा कार्यालय होता है? आर्थिक सलाहकार सलाहकार कार्यालय, आर्थिक सलाहकार कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है। जबकि जो इसमें तीसरा बिंदु है वो हमको लिखना है कि इसका जो आधार वर्ष है, आधार वर्ष क्या है इसका, दो हज़ार ग्यारह बारह है। वर्तमान में इसका आधार वर्ष क्या है, दो हज़ार ग्यारह बारह है। दो हज़ार सत्रह में इसको चेंज करके दो हज़ार ग्यारह बारह कर दिया गया था, पहले ये चार पाँच था, ठीक है। और इसमें जो है उत्पादक स्तर पर उत्पादक स्तर उत्पादक स्तर के आंकड़े के आंकड़ों के आधार पर आधार पर ये निकाला जाता है निकाला जाता है। तो हमने बात करी कि इसमें विनिर्माण जो क्षेत्र होता है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, उसको महत्व दिया जाता है। तो इसमें जो सेवा क्षेत्र है उसको महत्व नहीं दिया जाता, तो सेवाओं को शामिल नहीं किया जाता, शामिल नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि ये थोक वस्तुओं की बात कर रहा है और जो थोक में वस्तुएं आती है वो सेवाओं में शामिल नहीं होती। सेवा क्या होती है? जैसे हम किसी भी पिक्चर हॉल में गए पिक्चर देखने, तो हमने वहाँ पे जो पैसा दिया उसके बदले हमको मूवी दिखाई जाएगी, ना कि कोई वस्तु दी जाएगी, ठीक है। उसके बदले हमें कोई वस्तु नहीं दी जाएगी। जैसे हम मान लो कहीं जाते हैं, जैसे मान लो हम गए आ, हम गए मसाज पार्लर, ठीक है, मसाज पार्लर गए या फिर डॉक्टर डॉक्टर के यहाँ पे दिखाने गए, ठीक है, तो या फिर हम कैंटीन में गए या फिर हम होटल में गए, तो वहाँ पर हमने पैसा दिया किसके लिए? सर्विस के लिए। हम गए किसी होटल में रुकने के लिए, तो वहाँ पे हमने पैसा दिया और हम वहाँ पे रुक के आ सकते हैं, ना कि वहाँ पे कोई वस्तु अपन को उपलब्ध कराई जाएगी। तो इसमें क्या है, इस वाली कैटेगरी में सेवाओं को शामिल नहीं किया गया, तो जो सेवाएं हैं इसको शामिल इसमें नहीं किया गया, ठीक है। अब इसमें भी क्या है कि वस्तुओं को तीन प्रकार की कैटेगरी में बांटा गया है। वो कैटेगरी किस प्रकार है कि इसमें जो है तीन श्रेणियां हैं, तीन श्रेणियां हैं।
ये जो पहली श्रेणी है उसमें प्राथमिक वस्तुओं को रखा गया है, प्राथमिक वस्तुएं रखी गई है। दूसरा इसमें ईंधन या फिर ऊर्जा को रखा गया है और जो तीसरा है वो विनिर्माण को रखा गया है। और विनिर्माण जो क्षेत्र है इसकी इसमें सबसे अधिक भूमिका है। तो सबसे अधिक जो भारांश है, जो अधिक भारांश किसका है, अधिक भारांश है विनिर्माण क्षेत्र का। तो ये चीज़ें हमको ध्यान रखनी है, ठीक है। और टोटल वस्तुओं की बात करें इसमें तो कुल वस्तुएं कुल वस्तुएं इसमें छह सौ संतानवे वस्तुओं को शामिल किया गया है। तो ये है थोक मूल्य सूचकांक के बारे में। और दूसरा जो था हमारे पास वो है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक या फिर C P I, that is consumer price index. अब consumer price index को हमने बात करी थी कि इसको कौन जारी करता है, N S O, national statistical organisation या फिर राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय जारी करता है, कार्यालय द्वारा जारी होता है। इसमें आधार वर्ष की बात करें तो इसका जो आधार वर्ष है वह है दो हज़ार बारह। इसमें वस्तुओं की श्रेणियों की बात करें तो जो वस्तुओं की जो श्रेणियां हैं इसमें, जैसे यहाँ पर कितनी श्रेणियां थी, यहाँ पर तीन श्रेणियां थी, जबकि यहाँ पर क्या है, छह प्रकार की श्रेणियां हैं। इन श्रेणियों में देखें तो खाद्य वस्तुएं शामिल है, खाद्य वस्तुओं के साथ साथ यहाँ पर कपड़ा शामिल है, कपड़े के साथ जूता शामिल है, उसके साथ आवास की वस्तुएं यहाँ पर शामिल है, डेली काम आने वाली चीज़ें जैसे गुटखा खाना, तंबाकू, पान मसाला, इस तरह से ये शामिल है। और जो अन्य मिश्रित वाली चीज़ें हैं, मिश्रित जो चीज़ें हैं, और साथ में ईंधन और ऊर्जा भी यहाँ पर शामिल है। पर इसमें किस बात को देखा जाता है कि ये जो है उपभोक्ता स्तर का है, उपभोक्ता स्तर पर इसको देखा जाता है। और इसमें खाद्य वस्तुओं की कीमतों खाद्य वस्तुओं की कीमतों के परिवर्तन को देखा जाता है, के परिवर्तन के बारे में देखा जाता है। अब इसकी जो कैटेगरी है इसको तीन आधार पर जारी किया जाता है। कितने आधारों पर इसको जारी किया जाता है? इनके तीन प्रकार से जारी होता है ये। एक तो होता है उपभोक्ता मूल्य सूचकांक मतलब consumer price index, एक तो शहरी होता है, उसके बाद एक सी पी आई ग्रामीण और एक होता है सी पी आई संयुक्त। तीन कैटेगरी है यहाँ पर, तीन कैटेगरी में जारी होता है। जो शहरी है यहाँ पे चार सौ साठ वस्तुएं इसमें शामिल है, ग्रामीण में चार सौ अड़तालीस वस्तुएं शामिल है, जबकि जो संयुक्त में दो सौ वस्तुओं को शामिल किया गया है। ठीक है, तो इनके आधार पर ये जारी किया जाता है। जबकि जो आर बी आई जो मुद्रास्पीति की गणना करता है वो भी इसी आंकड़े को अपनाता है, सी पी आई को। तो जो आर बी आई अपनी मौद्रिक नीति जारी करता है, आर बी आई हम हर महीने अपनी मौद्रिक नीति जारी करेगा, जिसमें repo rate, reverse repo rate, बहुत सारी बैंकिंग टर्म्स में हम पढ़ेंगे इनको। तो आर बी आई जब मुद्रा मुद्रास्पीति की गणना करता है तो वो सी पी आई के आधार पर करता है, और सी पी आई को इसने अप्रैल दो हज़ार चौदह में अपनाया था। तो अप्रैल दो हज़ार चौदह से ही सी पी आई के आधार पर आर बी आई मुद्रास्पीति की गणना करता है। और आर बी आई ने क्या कह रखा है कि चार प्लस माइनस दो तक जो है मुद्रास्पीति कम या फिर ज़्यादा हो सकती है। तो ये कुछ बातें हैं कि, और हमने आधार वर्ष की बात करी कि आधार वर्ष कब चेंज करेंगे, जब वस्तुओं की कीमतों में कीमतों में स्थिरता आएगी और उनका जो भारांश है उसमें बदलाव होता है, तब हम आधार वर्ष चेंज करते हैं। I am F के अनुसार क्या है कि हर पाँच साल में हमको आधार वर्ष बदलने की ज़रूरत महसूस ज़रूरत होती है। ठीक है, इसका आधार वर्ष क्या है, दो हज़ार बारह। <clears throat> तो अब यहाँ पर मेन अंतर क्या हो गया दोनों में, दोनों में जो अंतर है मेन वो इस प्रकार है कि जैसे थोक मूल्य जो सूचकांक है, थोक मूल्य सूचकांक विनिर्माण विनिर्माण उत्पादों को अधिक वेटेज देता है, जबकि जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में खाद्य वस्तुओं का वेटेज अधिक होता है, अधिक होता है। तो विनिर्माण उत्पादों को अधिक वेटेज कौन देता है, डब्ल्यू पी आई, जबकि जो सी पी आई है वो खाद्य वस्तुओं को अधिक वेटेज देता है। ये इनके महत्वपूर्ण अंतर हो गया। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी, मुद्रास्पीति की। मुद्रास्पीति की गणना के हमने दो मेथड देखे, एक तो थोक मूल्य सूचकांक, एक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। थोक वाली वस्तुओं को थोक मूल्य सूचकांक के आधार पर देखा जाता है, जबकि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर हम खाद्य वस्तुओं को या फिर डेली यूज की जो चीज़ें हैं उनको देखते हैं। तो इस तरह से ये क्या है, मुद्रास्पीति की गणना हमने करी कि किस प्रकार से मुद्रास्पीति की गणना की जाती है।
अब बात करते हैं कि मुद्रास्पीति के प्रकार की, कि मुद्रास्पीति किन किन प्रकारों की होती है और कौन कौन सी मुद्रास्पीति देश की अर्थव्यवस्था को क्या क्या लाभ या फिर क्या क्या हानियाँ हो सकती है। तो जो अपना टॉपिक है मुद्रास्पीति, इसमें हमने इसके बारे में समझा कि ये क्या है। दूसरा टॉपिक था कि इसके जो <clears throat> कारण क्या क्या होते हैं, मांग जनित मुद्रास्पीति और लागत जनित मुद्रास्पीति दोनों की बात हमने करी। उसके बाद हमने देखा कि इसका प्रभाव क्या होता है। प्रभाव के बाद इसके जो गणना किस प्रकार की जाती है, उनके अपने दो मेथड सी पी आई और डब्ल्यू पी आई के बारे में जाना और इनको कौन कौन, इनके बेस ईयर क्या है, इनका महत्व क्या है, इसके बारे में भी देखा। अब मुद्रास्पीति के प्रकारों के बारे में हम समझेंगे कि ये किस कितने प्रकार की होती है। तो मुद्रास्पीति को हमने देखा कि आर बी आई क्या कहता है। आर बी आई कह रहा है कि भाई चार प्लस माइनस दो होनी चाहिए। तो इनका जो ये परास है, ये जो इनकी रेंज है, जैसे ये रेंज चेंज होगी तो इनके प्रकार भी चेंज हो जाएंगे। अगर हम बात करें कि मुद्रास्पीति अगर तीन परसेंट है, तीन प्रतिशत है, तो इसको हम बोलेंगे रेंगती मुद्रास्पीति। इसको हम बोलेंगे क्या? रेंगती मुद्रास्पीति, रेंगती मुद्रास्पीति। अगर ये तीन से बढ़कर दस हो जाती है, तीन से दस के प्रतिशत तक ये मुद्रास्पीति हो जाती है, तो इसको हम बोलते हैं वॉकिंग inflation. क्या बोलेंगे? Walking, walking inflation, inflation. Walking का मतलब चलना, तो चलती मुद्रास्पीति भी इसको कहते हैं, चलती मुद्रास्पीति भी इसको कहा जाता है। अगर और बात करें तो तीन से दस से अब जब दो डिजिट में मुद्रास्पीति हो जाए, दस से बीस प्रतिशत तक इसका परास हो, तो इसको हम बोलते हैं भागती मुद्रास्पीति, भागती मुद्रास्पीति या फिर रनिंग inflation. तो ये तो होगी वॉकिंग और उसके बाद रनिंग। अगर इसकी जो inflation का जो दर है वो बीस परसेंट से ऊपर होके नाइन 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 तीन डिजिट तक हो जाए, दो डिजिट से तीन डिजिट के बीच में अगर inflation या फिर मुद्रास्पीति की दर हो, तो उसे हम बोलते हैं कूदती मुद्रास्पीति, कूदती मुद्रास्पीति या फिर गैलोपिंग inflation, गैलोपिंग inflation. उसके बाद अगर इसका और अधिक हो जाता है परास, एक हज़ार से भी ऊपर हो जाता है, एक हज़ार से तीन हज़ार, फिर चार हज़ार, इस तरह से परास हो जाता है, तो इसको हम बोलते हैं अति मुद्रास्पीति की स्थिति, अति मुद्रास्पीति या फिर हाइपर inflation, हाइपर inflation, तो हाइपर inflation का जो केस होता है वो किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए सबसे बुरा केस होता है। सबसे बुरा केस क्या है कि वस्तुओं की कीमतें बहुत अधिक मात्रा में यहाँ पर बढ़ जाती है और इतनी अधिक मात्रा में बढ़ जाती है कि लोगों के पास पैसा ही नहीं होता, जो पैसा है वो इतना अधिक नहीं हो पाता। अब इस केस में क्या करते हैं कि जैसे मान लो कि लोगों के पास पैसा नहीं होगा और मान लो कहीं उनको खाना चाहिए, तो ये लोग क्या है वहाँ पर आतंक मचा देंगे, एक दूसरे से छीना झपटी करेंगे। कोई दुकान हुई तो वहाँ पर चोरी चकारी होने लग जाएगी, कोई स्टोर हुआ तो उसको लूटपाट किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि आदमी की जो बेसिक नीड है वो क्या है, खाना है। अब उसको खाना नहीं मिलेगा तो भूख से अगर वो मरेगा तो उसको क्या है कि इस तरह की, जब मान लो इसकी कीमत कोई मान लो अभी आटा मिल रहा है मान लो बीस रुपये किलो और आटे की कीमतें हो गई एक हज़ार रुपये किलो, तो एक हज़ार रुपये किलो जब आटे की कीमत हो जाएगी तो आदमी अपना गुजारा कैसे करेगा। तो उस केस में गवर्नमेंट क्या करती है, जो सरकार होती है वो या तो ये कर दे कि सभी को नए, सभी के घरों में जो है फूड पैकेट की सप्लाई कर दे, सबको खाना उपलब्ध करा दे। दूसरा ये हो सकता है कि जो पुरानी करेंसी है उसको बंद करके नई करेंसी लागू कर दे, या जो डिमोनेटाइजेशन वाला प्रोसेस है उसको कर दे, ठीक है। तीसरा ये है कि जो सैलरी हर महीने किसी को उपलब्ध हो रही है, मान लो तीस दिन के आधार पर उपलब्ध हो रही है, तो उसके तीस दिन ना देकर उसको पंद्रह दिन या सात दिन में किया जाना चाहिए। तो इस तरह से ये जो अति मुद्रास्पीति वाला जो केस है इसको हल किया जा सकता है, ठीक है। और हम जो विकासशील देशों की बात करें तो विकासशील देशों में जो मुद्रास्पीति जो भारत में भी है वो वॉकिंग inflation है, तीन से दस परसेंट के बीच रहती है। तो यही मुद्रास्पीति भारत के लिए ठीक रहती है और यही विकासशील देश जो और भी हैं वहाँ पर ये कारगर है। उसके बाद की स्थिति थोड़ी गंभीर होती है, जब महंगाई इतनी अधिक हो जाएगी तो सरकार को कुछ निर्णय लेने पड़ेंगे। वो निर्णय किस प्रकार हो सकते हैं कि कालाबाज, अब यहाँ पर मुद्रास्पीति में क्या है, कीमतों का भाव कैसे बढ़ता है ये भी चीज़ समझो। जैसे कोरोना का हमने उदाहरण लिया था, तो कोरोना में क्या हुआ था कि लोगों को चीज़ों की उपलब्धता नहीं हो रही थी, तो जो बहुत सारे लोग थे जिन्होंने कालाबाजारी की। कालाबाजारी कालाबाजारी का क्या मतलब होता है? कालाबाजारी का मतलब होता है कि आपने स्टॉक करके बहुत सारी चीज़ें रख ली और आप इसको अभी तो आपको पता है कि कुछ ऐसा होने वाला है, कुछ आपदा आने वाली है, तब मैं इनको बेचूंगा और तब इनको मैं काफ़ी अधिक दाम में बेचूंगा, तब भी इससे पैसा कमा सकता हूँ। तो इसी को बोलते हैं कालाबाजारी करना, ठीक है। तो कोरोना के समय बहुत सारी स्थिति ऐसी हुई कि लोगों ने मैगी के पैकेट भी बहुत महंगे खरीदे और स्टार्टिंग में जो सैनिटाइज़र की बोतल आ रही थी मार्केट में मिल ही नहीं रही थी, ये मानो आप। तो ये सब चीज़ें क्या है, कालाबाजारी कालाबाजारी ही थी और उस समय उनके दाम इतने अधिक हो गए थे। तो कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें क्या है, मुद्रास्पीति के कारण, मुद्रास्पीति में जो है मांग के कारण उत्पन्न होती है, ठीक है। तो इनके बारे में लिख लेते हैं कि ये किस किस प्रकार की है। तो जो पहली प्रकार की मुद्रास्पीति की बात हमने की, जो फर्स्ट है वो है रेंगती मुद्रास्पीति। रेंगती मुद्रा या फिर इसको बोलते हैं क्रीपिंग inflation, क्रीपिंग inflation. तो इसमें क्या बिंदु लिख सकते हैं कि इसमें मुद्रास्पीति की परास की दर इस अवस्था में मुद्रास्पीति की परास की दर तीन प्रतिशत तक ही रहती है। ठीक है, और ऐसी मुद्रास्पीति और ऐसी मुद्रास्पीति धीरे धीरे खिसकती है, खिसकती है। अभी आप जब हम घर में बात करते हैं अपने बड़े बुज़ुर्गों से, तो बड़े बुज़ुर्गों से जब अपन बात करेंगे तो बात करेंगे कि यार हमारे टाइम पे तो ये चीज़ें इतनी सस्ती थी, हमारे टाइम पे तो एक रुपये में ये आ जाता था, हमारे टाइम पे ऐसा होता था। तो ये सब क्या है, कहीं ना कहीं मुद्रास्पीति के प्रभाव ही हैं। अभी मान लो किसी ने जो आज से नाइन्टीज़ के टाइम में जब ज़मीन खरीदी हो तो वो मतलब पैंतालीस हज़ार रुपये में इतनी बड़ी ज़मीन उसने ले ली थी, और जबकि जो अभी उसकी कीमत है वो एक एक करोड़ रुपए है। तो मुद्रा ये कहीं ना कहीं मुद्रास्पीति के प्रभाव ही हैं, क्योंकि समय के साथ क्या है, वस्तुओं की जो मांग में वृद्धि होती है। अभी देखो आप, लोगों का जीवन स्तर भी काफ़ी अच्छा सुधर सुधर रहा है। अभी लोग घर का घर को अच्छा डेकोरेट करके रखते हैं, घर में जो टीवियों का साइज है वो अलग हो गया है। पहले जो टीवी होती थी वो उसको इतना बड़ा जगह पे रखना पड़ता था, पतले टीवी आ रहे हैं, तो घर का डेकोरम भी धीरे धीरे चेंज हो रहा है। मोबाइल के आने से लोगों के जो प्रौद्योगिकी की समझ जो बढ़ रही है इंटरनेट की, उससे भी लोग बहुत सारी चीज़ें नई नई सीख रहे हैं। तो उन चीज़ों ने क्या है, कहीं ना कहीं डिमांड को बढ़ाया है। अब जैसे मान लो कि ई कॉमर्स जब अपन पढ़ेंगे तो ई कॉमर्स में क्या हो रहा है कि ई कॉमर्स जो कंपनियां हैं, फ्लिपकार्ट या फिर अमेज़ोन हो गई, मीशो हो गई, और भी मिंत्रा वगैरह बहुत सारी कंपनियां हैं। तो इनमें क्या होता है कि जैसे मान लो अपन ने कोई चीज़ सर्च करी तो वो चीज़ हमको हर जगह दिखने लग जाती है। जैसे मान लो कोई भी हम ऐप खोलेंगे मोबाइल में तो वहीं वो चीज़ आने लगेगी। तो ये भी मार्केटिंग का एक क्या है, एक तरीका हो गया, जिसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हैं, ए आई।
जो साइंस का टॉपिक पढ़ेंगे तो उसमें ए आई आएगा। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी क्या मतलब हुआ कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब हुआ कि अपना मोबाइल अपन को पहचान रहा है। हम जिस प्रकार की चीज़ें देख रहे हैं, मान लो यूट्यूब पे हम जिस प्रकार की वीडियो देख रहे हैं उस प्रकार की वीडियो हमको सजेस्ट की जा रही है। जिस प्रकार का हम ऑनलाइन शॉपिंग में चीज़ें देख रहे हैं वो चीज़ें हमको सजेशन के तौर पे आ रही है। तो मोबाइल कहीं ना कहीं क्या है कि इन चीज़ों को बढ़ावा दे रहा है। अब मान लो एक चीज़ अपन को दस बार दिखी दिन में, तो हमारा मन करेगा कि इसको कहीं ना कहीं खरीद ही लेते हैं, ठीक है। तो ये भी कहीं ये भी क्या है, मार्केटिंग का एक तरीका हो चुका है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है या फिर इंटरनेट की सहायता से जो चीज़ें अपनाई जा रही है। तो आ, हम देख रहे हैं ना रेंगती मुद्रास्पीति। अब सेकंड जो है वो किस प्रकार की मुद्रास्पीति की बात करते हैं, टहलती मुद्रास्पीति। दूसरी है टहलती टहलती <clears throat> मुद्रास्पीति, या फिर इसका एक और नाम है चलती मुद्रास्पीति, या फिर इसको बोल सकते हैं वॉकिंग inflation, वॉकिंग inflation. तो इसमें जो परास की दर है, इसमें परास की दर क्या है, परास की जो दर है वो तीन से दस परसेंट तक हो रहती है, तीन से दस परसेंट तक रहती है, ठीक है। और ये जो परास है, इस प्रकार की मुद्रास्पीति, इस प्रकार की मुद्रास्पीति विकासशील देशों में, विकासशील देशों में <clears throat> देखने को मिलती है, देखने को मिलती है। तो विकासशील देशों में किस प्रकार, विकासशील देश में भारत भी आ जाता है, तो भारत में भी किस प्रकार की देखने को मिलेगी, टहलती मुद्रास्पीति या फिर चलती मुद्रास्पीति, ठीक है। और ये विकासशील देशों के लिए अच्छी मानी जाती है, विकासशील देशों के लिए अच्छी मानी जाती है। अब यहाँ पर मुद्रास्पीति की हम यहाँ पे एक टॉपिक देख रहे हैं मुद्रास्पीति, तो इसको एक बात यूँ समझो कि मान लो मुद्रास्पीति में मान लो कीमतों में अंतर हो ही ना, वस्तुओं की कीमतों में अंतर ना हो, तो उसका प्रभाव भी एक नेगेटिव पड़ता है। नेगेटिव प्रभाव क्यों पड़ता है कि जैसे मान लो कि कीमतों की बात करें हम, कीमतों की वृद्धि की, कोई भी वस्तु की कीमतों में वृद्धि क्यों होती है, इसकी कीमतों में वृद्धि क्यों हो गई, क्योंकि इसकी मांग में वृद्धि हुई है। क्या वो वृद्धि हुई है? मांग में वृद्धि। और मांग में वृद्धि के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, या तो जनसंख्या बहुत अधिक हो, जैसे आप देखो अभी एक आदमी के पास बहुत सारे लोगों के पास दो दो मोबाइल होते हैं। हमारी जो जनसंख्या है एक सौ तीस करोड़ के जो देश है हमारा, उसमें देखो आप कि मोबाइलों की संख्या इतनी अधिक है। आप गूगल पर डालो कि कितने लोग मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, तो लगभग हर आदमी के पास मोबाइल है, ठीक है। तो अब यहाँ पर कहीं ना कहीं मोबाइल क्या है, मोबाइल खरीदा होगा, मोबाइल क्या है, खरीदा होगा किसी ने कहीं ना कहीं दुकान से। तो मोबाइल खरीद रहे तो मोबाइलों की भी तो मांग बढ़ रही है, उनकी कीमतें भी बढ़ रही है। तो जनसंख्या और साथ में जन मांग में वृद्धि का और भी क्या कारण हो सकते हैं, किसी के पास आय अधिक हो, पैसा अधिक हो, तो जब मांग में वृद्धि होगी तो उसके साथ किस में वृद्धि होगी, कीमतों में। और जब कीमतों में वृद्धि होगी और मांग में वृद्धि के साथ जब कीमतों में वृद्धि होगी तो इसके उत्पादन में भी वृद्धि होगी, क्योंकि अधिक वस्तुएं चाहिए। जब मांग में वृद्धि के साथ उत्पादन में वृद्धि होगी तो जो बेरोजगार लोग हैं उनको क्या मिलेगा, रोजगार मिलेगा। तो बेरोजगारी की समस्या भी खत्म करने में मुद्रास्पीति का कहीं ना कहीं हाथ होता है। पर अगर ये बैलेंस में रहे, तीन से दस परसेंट के बीच में रहे तो ही सही है। अगर ये या तो कम होती है तो मांग में एकदम मन, जो अर्थव्यवस्था उसमें सुस्ती आ जाएगी, और अर्थव्यवस्था में सुस्ती आ जाएगी तो कीमतों को, जो वस्तुओं की कीमतें हैं वो घटने लगेगी, क्योंकि लोग खरीद ही नहीं रहे हैं, जो स्टॉक है वो पड़ा पड़ा खराब हो रहा है। तो मुद्रास्पीति को जो है वो एक ऐसी चीज़ है कि ये ना ज़्यादा अधिक हो ना बिल्कुल कम हो, ये एक कंपेरेबल जोन में रहनी चाहिए। इसलिए मुद्रास्पीति जो है वो बढ़ने जो बढ़ <clears throat> बढ़ रही है वो भी अर्थव्यवस्था के लिए कहीं ना कहीं सही है, क्योंकि उससे उत्पादन में, फैक्ट्रियों में, विनिर्माण में जो अवसंरचना है उनमें वृद्धि होती है। तो ये है <clears throat> टहलती मुद्रास्पीति या फिर वॉकिंग inflation या फिर चलती मुद्रास्पीति। नेक्स्ट प्रकार की जो मुद्रास्पीति है जिसके हमने बात की थी वह है भागती मुद्रास्पीति। भागती मुद्रास्पीति जिससे बोलते हैं रनअवे inflation, रनअवे inflation. तो रनअवे inflation में क्या होगा कि इसमें जो परास की दर है, <clears throat> इसमें परास की दर वो दस से बीस प्रतिशत के बीच रहती है, ठीक है। दस से बीस प्रतिशत के बीच में इसमें परास की दर रहती है। उसके बाद जो अगली प्रकार की मुद्रास्पीति है वह है गैलोपिंग, गैलोपिंग मुद्रास्पीति, जिसको हमने बोला था कूदती मुद्रास्पीति, कूदती मुद्रास्पीति। तो कूदती मुद्रास्पीति में परास की दर तीन अंकों में होती है, तो इसमें परास की दर दो से दो से तीन अंकों के बीच होती है, तीन अंकों के बीच रहती है। और वो क्या है, जैसे मान लो बीस प्रतिशत से नौ सौ निन्यानवे प्रतिशत तक, ठीक है। तो इस प्रकार की जब स्थिति आ जाए तो अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था में काफ़ी अधिक सुधार की आवश्यकता होती है, सुधार की आवश्यकता होती है। तो ये हो गया गैलोपिंग inflation. उसके बाद जो अगली प्रकार का inflation है वो है अति मुद्रास्पीति की समस्या, अति मुद्रास्पीति या फिर हाइपर inflation, हाइपर inflation. तो इसमें जो ras की दर है वो क्या है, बहुत अधिक हो जाएगी। एक हज़ार से ऊपर जब ये ras की दर बढ़ने लगेगी तो <clears throat> उसे हम अति मुद्रास्पीति की समस्या कहते हैं। तो जो ras की दर है वह एक हज़ार से अधिक, ये एक अनियंत्रित स्थिति रहती है, अनियंत्रित स्थिति को बतलाता है कि अर्थव्यवस्था में कीमतें काफ़ी अधिक मात्रा में बढ़ रही है, ठीक है। इसको अगर नियंत्रण करने की बात करें तो इसमें सरकार को कुछ कदम उठाने पड़ते हैं, जैसे कि खाद्य सामग्री का वितरण करना, खाद्य सामग्री का वितरण कराना, या फिर डिमोनेटाइजेशन या फिर नई मुद्रा बनाना, नई मुद्रा जारी करना। और क्या हो सकता है कि वेतन को पंद्रह दिन या सात दिन के आधार पर कर्मचारियों को देना। तो ऐसी नीतियां सरकार को बनानी पड़ेगी। या तो खाद्य सामग्री का वितरण करवाया जाए, क्योंकि काफ़ी अधिक मात्रा में जब महंगाई बढ़ गई तो लोग खाद्य उपयोग कहाँ से करेंगे। साथ में जो लोगों के पास आय का सोर्स होता है, इनकम, उसको पंद्रह या सात दिनों में उनको उपलब्ध करवाया जाए। तो इस तरह से कुछ हद तक इस पे हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कुछ प्रकार हैं जिनके बारे में हमने बात करी थी <clears throat> कि एक तो है रेंगती मुद्रास्पीति, एक है टहलती मुद्रास्पीति, तीसरी है भागती, फिर गैलोपिंग, और जब एक हज़ार से ऊपर ras हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं कि अति मुद्रास्पीति। अब ये अगर मुद्रास्पीति की समस्या अर्थव्यवस्था में हो गई, मान लो अर्थव्यवस्था में मुद्रास्पीति की समस्या हो जाएगी, तो इसको नियंत्रण करने के क्या-क्या उपाय रहेंगे? तो मुद्रास्पीति को नियंत्रण करने के उपायों को हम देखते हैं कि क्या-क्या उपाय अपनाए जा सकते हैं। तो मुद्रास्पीति को नियंत्रण करने के उपाय, तो इसमें हम तीन तरह के उपायों को देखेंगे। जो पहला उपाय है वह है राजकोषीय नीति। राजकोषीय नीति या फिर सरकार अपनी फिस्कल पॉलिसी में बदलाव करके किसको नियंत्रित कर सकती है? मुद्रास्पीति को नियंत्रण कर सकती है। उसके साथ ही दूसरी तरह की जो नियंत्रण का उपाय है वह है प्रशासनिक नीति। प्रशासनिक नीति जिसे हम एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी कहते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी। और जो तीसरा प्रकार की नीति है वह है मॉनेटरी पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी या फिर मौद्रिक नीति, मौद्रिक नीति। तो ये तीन तरह के उपाय करके जो सरकार है ये कुछ नीतियां बनाकर मुद्रास्पीति को नियंत्रण कर सकती है। तो राजकोषीय नीति में क्या होता है, राजकोषीय नीति का क्या मतलब है, राजकोषीय नीति को हम समझे तो ये सरकार की आय व्यय की नीति है। सरकार की आय तथा व्यय की नीति, सरकार की आय तथा व्यय की नीति, इसी को हम क्या बोलते हैं, राजकोषीय नीति। आय तथा व्यय की नीति का क्या मतलब है कि अगर अर्थव्यवस्था में, यह है economy या फिर अर्थव्यवस्था, अगर अर्थव्यवस्था में पैसा बहुत अधिक होगा, ठीक है, क्या होगा, पैसा बहुत अधिक होगा, तो पैसा बहुत अधिक होगा लोगों के पास, तो किसकी आ, क्या मांग उत्पन्न होगी, मांग उत्पन्न होगी तो कीमतों में क्या होगी, वृद्धि होगी, और कीमतों में वृद्धि होगी तो क्या है, मुद्रास्पीति की समस्या उत्पन्न होगी। तो इस केस में सरकार क्या करेगी, जो अर्थव्यवस्था का पैसा है इसको बाहर निकालने की कोशिश करेगी, और बाहर निकालने की कोशिश किस प्रकार करेगी कि ये करों में वृद्धि कर देगी, करों में वृद्धि कर देगी। जब करों में वृद्धि कर देगी तो यहाँ से जो पैसा है वो सरकार के पास चला जाएगा और अर्थव्यवस्था में पैसा कम बचेगा, और जब अर्थव्यवस्था में पैसा कम बचेगा तो उस तरह से कीमतों का नियंत्रण किया जा सकता है। और मान लो कभी स्थिति ऐसी हो जाए कि अर्थव्यवस्था में मंदी की स्थिति हो, लोग डिमांड ही नहीं कर रहे हो, मांग में कमी आ रही हो, तो जब मांग में कमी आ रही है तो सरकार क्या है, अर्थव्यवस्था में व्यय की नीति अपनाएगी। व्यय किस प्रकार से करती है सरकार? सरकार अर्थव्यवस्था में पैसा किस प्रकार डाल सकती है? सरकार ने कोई स्कीम चला दी कि हम इतना पैसा एकमुश्त गरीबों को देंगे, तो वो भी सरकार का व्यय हुआ। सरकार ने कुछ प्रोजेक्ट चलाए, कुछ प्रोजेक्ट चलाए और वहाँ पर जो मजदूर काम कर रहे हैं उनको सरकार पैसा दे रही है, तो वहाँ से भी सरकार लोगों को पैसा उपलब्ध कराती है, तो वो भी क्या है, एक व्यय की नीति है। ठीक है, तो उस तरह से सरकार अपने आय व्यय की नीति में अंतर करके, जैसे मान लो कि व्यय किस प्रकार कर रही है, जैसे मजदूरों को वेतन देना, ठेकेदारों को पैसा देना, ठीक है, और साथ में पेंशन भोगियों को पेंशन देना, और जो भी लोग हैं, और जैसे एक मुश्त किसान सम्मान निधि में सबको एक मुश्त पैसा देना, ठीक है, तो इस तरह से सरकार अपना व्यय बढ़ाती है और व्यय बढ़ा के लोगों को पैसा उपलब्ध कराती है, और पैसा उपलब्ध होगा लोगों को तो लोग मांग में वृद्धि करेंगे। पर इसको सरकार क्या है, कंट्रोल में रखना चाहती है, कंट्रोल में रखना चाहती है, तो उसी लिए हम नियंत्रण के उपाय पढ़ रहे हैं। मतलब ये ना एक स्तर से अधिक होनी चाहिए ना कम होनी चाहिए। मतलब हम विकासशील देश हैं तो हम जो चलती मुद्रास्पीति है उस वाली रेंज में ये रहनी चाहिए, जो कि आर बी आई क्या लेके चलता है, चार प्लस माइनस दो प्रतिशत। तो इसी रेंज में रखने के लिए सरकार ये कदम उठाती है। तो सरकार की जो आय व्यय की नीति होती है वो राजकोषीय नीति कहलाती है। ठीक है, अगर मान लो मुद्रास्पीति की समस्या है, क्या है मुद्रास्पीति की समस्या है, ठीक है, तो सरकार क्या है, व्यय कम करेगी। व्यय कम करेगी तो अर्थव्यवस्था में पैसा कम आएगा, और पैसा कम आएगा तो कीमतें कम बढ़ेगी, कीमतें नियंत्रण में आ जाएगी। ठीक है, या फिर प्रत्यक्ष कर में अगर वृद्धि कर देगी तो करों में जब वृद्धि होगी तो उस अर्थव्यवस्था पे पैसा बाहर निकलेगा। तो इस तरह की जो नीति अपनाती है सरकार, उसको आय व्यय की जो नीति होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, राजकोषीय नीति बोलते हैं। उसके साथ ही अगली प्रकार की जो नीति है जिसको हम बोलते हैं प्रशासनिक नीति। प्रशासनिक नीति क्या होती है कि लोग <clears throat> लोगों के पास जो पैसा है उसी पैसे के कारण क्या है, मांग उत्पन्न हो रही है और मुद्रास्पीति की समस्या है। तो सरकार क्या करेगी, कुछ अनाउंसमेंट करवा सकती है या फिर यूं कह सकती है लोगों को कि आप बचत करो, ठीक है, या फिर सरकार यूं लोगों को मोटिवेट कर सकती है कि बचत बचत करने के लिए मोटिवेट कर सकती है। और दूसरा जो जो लोग हैं जो आ, मांग में वृद्धि कर रहे हैं या फिर कीमतों में वृद्धि कर रहे हैं, कीमतों में वृद्धि करने का एक तरीका अपन ने कालाबाजारी देखा था कि जो दुकानदार होता है वो क्या है, स्टॉक करके रख लेता है और स्टॉक करके रख लेगा, और जब आपदा आएगी तो उसी स्टॉक को वो महंगे दामों में बेचता है। ठीक है, तो उससे भी मुद्रास्पीति की समस्या हो रही है क्योंकि मुद्रा उसकी कीमतों में क्या हो गई, वृद्धि हो गई। तो ये कालाबाजारी को रोकने के लिए भी प्रशासनिक नीतियाँ अपनाई जाती है कि जो लोग हैं वो कालाबाजारी ना करें। ठीक है, उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी।
तो मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर सरकार क्या है कि मौद्रिक नीति समिति के द्वारा जो है कुछ चीज़ों में बदलाव करती है, जैसे रेपो रेट हो गया, रिवर्स रेपो रेट हो गया, एम एस एफ हो गया, तो बहुत सारी रेटों में ये बदलाव करती है और बैंकों पर यह नियंत्रण करके बैंक, क्योंकि अर्थव्यवस्था में जो पैसे का लेन देन विनिमय का साधन है वो क्या है, बैंक है। बैंक लोगों को पैसा उपलब्ध करा रहा है, ये लोगों को जो है लोन दे रहा है, जो निवेशक है उनको लोन की सुविधा या पैसे की सुविधा बैंकों से मिल रही है। अगर बैंक अपना जो ब्याज दर है वो उसमें वृद्धि कर देंगे तो निवेशक इनसे लोन लेना क्या है कम कर देंगे, और लोन लेना कम कर देंगे तो अर्थव्यवस्था में पैसे की कमी कम होगी, तो वहाँ पर कीमतों में वृद्धि कम होगी। तो उसी प्रकार से आर बी आई क्या है, बैंकों का नियंत्रण करके मौद्रिक नीति भी जारी करता है। तो मुद्रास्पीति के नियंत्रण को हम अगले लेक्चर में पूरा डिटेल से समझेंगे और ये तीनों नीतियाँ किस प्रकार का काम करती है इसके बारे में भी समझेंगे। तो thank you साथियों, अगर लेक्चर पसंद आता है तो ज़रूर इसको लाइक करें और इसके नोट्स बनाते रहें तो बेहतर तरीके से आपको इसमें समझ में आएगा।